Hello and welcome to the class. आज हम डिस्कशन करेंगे 2022 CPET zoology के questions. क्वेश्चन 15 तक कंप्लीट हो गया था, आज हम 16 से बात करेंगे, ठीक है। सो questions देखिए, दे रखा है कि error free repair of double stranded breaks in DNA occurs by. DNA repair जो है ये आपकी मॉलिक्यूलर Biology जो कोर पेपर है वहाँ से डिस्कशन हुआ है, आप देख सकते हो। फिर भी मैं आपको थोड़ा ब्रीफ आइडिया दे देती हूँ कि जो डीएनए रिपेयर, ठीक है ना, रिपेयर समझ रहे हो ना, कोई भी चीज़ है, मान लीजिए डीएनए है, ये पेरेंट स्ट्रैंड है ए टी जी सी ऐसे कुछ करके है ए टी जी सी, तो जब भी रेप्लिकेशंस होगा तो नया स्ट्रैंड बनेगा, ठीक है ना। अच्छा, मान लीजिए ए है तो टी इस तरीके से चीज़ें बनेगा। मान लीजिए यहाँ पे ए है तो यहाँ पे टी होना चाहिए था, लेकिन जी आके जुड़ गया है ना, बाय मिस्टेक ऐसे कुछ हो गया। तो इस केस में तो ये जो है उसको हम रिपेयर करनी चाहिए, यानी कि ये चीज़ों को रिमूव करके, मान लीजिए टी ऐड हो गया है उसको रिमूव करके फिर जी को रिमूव करके टी को ऐड करनी है, ठीक है। अच्छा, तो डीएनए रिपेयर की यदि हम बात करेंगे, डीएनए रिपेयर डायरेक्ट हो सकता है, मतलब कि बहुत तरीके के जो है प्रॉब्लम आ सकता है, उसको देखने के लिए यदि हम बात करेंगे डीएनए रिपेयर दो तरीके के होता है। एक होता है डायरेक्ट रिपेयर, ठीक है ना, डायरेक्ट रिपेयर एक होता है और दूसरा होता है इनडायरेक्ट रिपेयर, ठीक है। डायरेक्ट रिपेयर में हम क्या करेंगे, डायरेक्ट रिपेयर में डायरेक्टली, ठीक है ना, नो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की कोई ब्रेकेज नहीं होता है, डायरेक्टली जहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है वहाँ पे सॉर्ट आउट करेंगे, ठीक है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड आप समझ रहे हो ना, एक मतलब कि जो न्यूक्लियोटाइड होता है, डीएनए क्या है, बहुत सारे न्यूक्लियोटाइड मिलके बने होते हैं। एक न्यूक्लियोटाइड फिर मान लीजिए ये है ना ए वाला है, तो फिर फिर दूसरा न्यूक्लियोटाइड, सेकेंड न्यूक्लियोटाइड, ये आपस में फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड से जुड़ी हुई हैं। तो डायरेक्ट रिपेयर में क्या होता है, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की ब्रेकेज नहीं होता है। तो आप ये चीज़ ध्यान दीजिए, नो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेकेज, ठीक है ना, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेकेज, यहाँ पे फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेकेज नहीं होता है। डायरेक्ट रिपेयर के अंदर दो चीज़ें आ जाएगा, एक आ जाएगा डाइमर जो है ना, डाइमर जो फोटो रिएक्टिवेशंस हम कहते हैं, डाइमर फॉर्मेशन। मान लीजिए इस तरीके से एक स्ट्रैंड था A T A T G C, यहाँ पे टी है ना ए, तो यहाँ पे टी जो आपस में जो है ये थायमिन जो है डाइमर बना लेगा, उसको हम थायमिन डाइमर बोलते हैं और इस प्रोसेस को हम बोलते हैं फोटो रिएक्टिवेशन। तो इस प्रोसेस में क्या होता है ना, अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की वजह से यहाँ पे एक एंजाइम आएगा फोटोलाइज, ठीक है ना, एंजाइम्स की नाम होता है फोटोलाइज। ये क्वेश्चन एक बार आ चुका है, 2020 में ये क्वेश्चन आया है, ठीक है। फोटोलाइज होता है, ये आके अल्ट्रावायलेट रेडिएशंस की प्रेजेंस में ये डाइमर के, मतलब कि जो थायमिन थायमिन के बीच में डाइमर नहीं होना चाहिए, ठीक है, उसको रिमूव कर लेता है। तो इस तरीके से ये फिर दूसरा स्ट्रैंड इस तरीके से रहेगा, ठीक है ना। एक होता है, फिर दूसरा होता है अल्का, एक तो होता है फोटो रिएक्टिवेशन प्रोसेस और दूसरा होता है अल्कल अल्काइलेटेड है ना, अल्कालाइल ट्रांसफरेज या अल्कालाइटेड प्रोसेस, है ना, अल्कालाइटेड प्रोसेस। तो यहाँ पे अल्कालाइटेड प्रोसेस में क्या होगा ना, जो भी स्पेसिफिकली जो मान लीजिए एक स्ट्रैंड है, ठीक है ना, एक स्ट्रैंड है, यहाँ पे ए टी जी सी ऐसे कुछ है, यहाँ पे जी में ग्वानिन में मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट है, यहाँ पे एक एंजाइम है अल्कालाइटेड ट्रांसफरेज, ए टी हम उसको बोलते हैं, अल्काइल ट्रांसफरेज एंजाइम्स के नाम होता है अल्काइल ट्रांसफरेज, ट्रांसफरेज। ये क्या करेगा आके इस ग्वानिन के अंदर जो मिथाइल ग्रुप अटैच्ड है ये खुद ही अपने ऊपर ले लेगा, ठीक है ना। ये अल्काइल ट्रांसफरेज एंजाइम्स क्या करेगा, ग्वानिल के ऊपर जो एंजाइम मतलब जो मिथाइल ग्रुप था उसको अपने अंदर ले लेगा, तो अभी ये जो डीएनए है वो सही हो जाएगा, क्योंकि ग्वानिन के अंदर ऊपर ऐसे मिथाइल ग्रुप नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। तो यहाँ पे कोई भी फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड की ब्रेकेज नहीं हो रहा है, तो इसलिए हम उसको डायरेक्ट रिपेयर कहते हैं। और दूसरा होता है आपका इनडायरेक्ट रिपेयर। इनडायरेक्ट रिपेयर में स्टेप्स आप याद रखिए। सबसे पहला स्टेप्स होता है कि पहचानना, फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड तो यहीं पे ब्रेक होता है सिंपल, लेकिन सबसे फास्ट स्टेप जो होता है आपको पहचानना पड़ेगा कि नया स्ट्रैंड कौन है, ओल्ड स्ट्रैंड कौन है, न्यू एंड ओल्ड स्ट्रैंड। क्योंकि जैसे आपको पता होगा डीएनए रेप्लिकेशन जो होता है कैसे होता है, डीएनए रेप्लिकेशन हमेशा सेमी कंजर्वेटिव होता है, ठीक है ना। मान लीजिए ये पेरेंट स्ट्रैंड है तो जो डॉटर स्ट्रैंड जब बनेगा, डॉटर स्ट्रैंड कुछ अलग रहता है, ये सेमी कंजर्वेटिव, ठीक है। एंड हमेशा क्या होता है ना, जो ओल्ड स्ट्रैंड रहता है, ओल्ड स्ट्रैंड के अंदर मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट रहता है। तो क्योंकि जब भी प्रॉब्लम होगा, है ना, जो भी प्रॉब्लम होगा, जो मिसमैच होगा, जो भी चीज़ें होगा, तो नया स्ट्रैंड में होगा ना, ठीक है। क्योंकि सेल में एक प्रोसेस होता है, जब तक डीएनए सही नहीं होता है तो वो आगे की ओर साइकिल को मूव करने नहीं देगा, ठीक है। बॉडी सिस्टम यदि अच्छे से चल रहा है, रन कर रहा है, यदि कैंसर वगैरह है जो सिस्टम काम नहीं कर रहा है तभी तो अनकंट्रोल ग्रोथ होगा, तभी तो कैंसर हो जाता है, ठीक है ना। सबसे पहला स्टेप्स जो आता है दैट इज़ द मतलब कि recognition of the which one is old which one is new, ये फास्ट स्टेप्स होता है। फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेक होगा, सबसे फास्ट स्टेप में होता है रिकॉग्निशंस करना, ठीक है ना, रिकॉग्निशंस करना, उसके बाद ब्रेक करना, ठीक है ना। जहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है ब्रेकेज ऑफ सीओपी, मतलब कि जो फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड है उसको ब्रेक करना। तब उसके बाद हम देखेंगे बेस को रिमूव करेंगे, ठीक है ना, बेस को रिमूव करेंगे, बेस को रिमूव करेंगे। जिस बेस मान लीजिए थायमिन के प्लेस में ग्वानिन ऐड है तो उस चीज़ों को पहले बेस को रिमूव करना है, तो वो उसके बाद एक गैप बन जाएगा, इस गैप को फिल करना है, ठीक है ना। गैप को फिल कौन करेगा ना, डीएनए पॉलीमरेज वन करेगा, ठीक है ना। डीएनए पॉलीमरेज वन जो है नॉर्मली आपने पढ़े होंगे डीएनए पॉलीमरेज थर्ड आई जो होता है यूज होता है प्रोसेसिंग करने के लिए, लेकिन यहाँ पे डीएनए पॉलीमरेज वन यूज होता है। उसके बाद उसको इस जो गैप बनने के बाद थोड़े से जो गैप रहता है, मतलब कि निक रहता है, उसको सील किया जाता है लाइगेज की मदद से, ठीक है।
क्लियर हुआ आपको? अच्छा, तो जब हम बात करेंगे ये चीज़ें हो गया, तो डायरेक्ट एंड आई होप आपको क्लियर होगा कि डायरेक्ट रिपेयर क्या है एंड इनडायरेक्ट रिपेयर क्या है। डायरेक्ट रिपेयर में कोई भी बॉन्ड वॉन्ड वगैरह आपको ब्रेक नहीं करनी है, जहाँ पे प्रॉब्लम हुआ है हम वहीं पे जाके सही करके आ जाएंगे। लेकिन इनडायरेक्ट में क्या करेंगे, उस बॉन्ड वगैरह रिमूव करेंगे, फॉस्फेट जो बेसिस है उसको रिमूव करेंगे, फिर नया सिंथेसाइज करेंगे जो जिस एरिया में प्रॉब्लम हुआ है, फिर उसको सील करके हो जाएगा। तो इनडायरेक्ट रिपेयर में हम देखेंगे सिंगल स्ट्रैंडेड ब्रेक के लिए रहता है, मतलब कि, अ, डीएनए की दो स्ट्रैंड ऐसे होता है ना, कभी-कभी एक स्ट्रैंड में ब्रेक होता है, कभी-कभी एकदम दो स्ट्रैंड में ब्रेक हो जाएगा, डबल स्ट्रैंड ब्रेक के लिए भी होता है, सिंगल स्ट्रैंड और एक होता है डबल स्ट्रैंड के लिए। सिंगल स्ट्रैंड ब्रेक के लिए आपका बेस एक्सीजन रिपेयर रहता है और एक रहता है न्यूक्लियोटाइड रिपेयर और एक रहता है, है ना, अच्छा एक्सीजन रिपेयर एंड अच्छा मैं आपको अच्छे से बता देती हूँ ताकि आप लिख लीजिए, ताकि आपकी ये याद रहे, ठीक है, क्योंकि ये बहुत इंपॉर्टेंट है। एक ट्वेंटी में आया था, फिर ट्वेंटी टू में, ठीक है ना। अच्छा सो देखिए, सो सबसे पहले हम लिखेंगे डीएनए रिपेयर, ठीक है, डीएनए रिपेयर। डीएनए रिपेयर दो तरीके के होता है, डायरेक्ट, डायरेक्ट में हमने क्या देखेंगे, no break of phosphodiester bond, phosphodiester bond की कोई ब्रेकेज नहीं होता है। यहाँ पे देखेंगे इनडायरेक्ट, इनडायरेक्ट में सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होता है कि फॉस्फोडाइस्टर बॉन्ड ब्रेकेज होगा, है ना। तो स्टेप्स कैसे होता है ना, फर्स्ट रिकॉग्नाइज करेगा कौन सी ओल्ड है, recognise which one is old and new, कौन सी ओल्ड है कौन सी न्यू है। आ, उस रिकॉग्निशन करने के बाद ब्रेकेज करेगा, है ना, ब्रेक करेगा, है ना, ब्रेकेज करेगा। उसके बाद बेस को रिमूव करेगा, जो भी बेस है नाइट्रोजनस बेसेस है उसको रिमूव करेगा। रिमूव करने के बाद जो गैप बन गया उसको फिल करेगा, है ना, नेक्स्ट स्टेप में गैप फिलिंग करेगा। तो उसके बाद क्या करेगा ना, सीलिंग यानी कि लाइगेशन कर लेगा, सीलिंग या लाइगेशन आप बोल सकते हो, ठीक है। अच्छा, तो इतना चीज़ ये इसके बाद करेगा, ठीक है। अच्छा, अब हम देखेंगे उनकी टाइप। डायरेक्ट में हमने दो चीज़ स्टडी किए, एक तो होता है आपका डाइमर फॉर्मेशन, डाइमर में फोटो रिएक्टिवेशन, फोटो रिएक्टिवेशन हमने देखा, हमने देखा अल्काइलेट, अल्काइलेटेड, अल्काइलेटेड तो यहाँ पे क्या हुआ था ना, गुआनिन में मिथाइल ग्रुप ऐड हुआ था, अल्काइल ट्रांसफरेज एंजाइम आके उसको रिमूव करेगा। यहाँ पर थायमिन थायमिन जो डाइमर बन रहा है, फोटोलाइज एंजाइम्स उसको रिमूव करेगा अल्ट्रावायलेट यूवी रेडिएशंस देके, ठीक है। अच्छा, तो उसके बाद इनडायरेक्ट में हम देखेंगे, इनडायरेक्ट में होता है एक आपका एक्सीजन रिपेयर, ठीक है ना, एक्सीजन रिपेयर, और एक होता है मिसमैच रिपेयर, और एक रहता है रिकॉम्बिनेशंस रिपेयर, ठीक है ना, रिकॉम्बिनेशन, और एक होता है नॉन होमोलोगस एंड जॉइनिंग एक रहता है, ठीक है ना। अच्छा, तो एक्सीजन्स में हमने देखा, फिर एक रहता है बेस, बेस एक्सीजन रिपेयर, ठीक है ना। बेस एक्सीजन रिपेयर में एक से लेकर तीन न्यूक्लियोटाइड में यदि कुछ इधर उधर हुआ है, मिसमैच हुआ है, तो हम उसको करेंगे। यदि और एक रहता है न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर, ठीक है ना, न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन रिपेयर एक रहता है जहाँ पे थ्री से लेकर एट न्यूक्लियोटाइड, थोड़े लंबे न्यूक्लियोटाइड में कुछ प्रॉब्लम हुआ है तो हम न्यूक्लियोटाइड एक्सीजन में क्या रिपेयर मैकेनिज्म यूज़ करेंगे। तो हमने देखा ये जो तीन है, ठीक है, ये जो तीनों है एक्सीजन रिपेयर, मिसमैच रिपेयर, ये सिंगल स्ट्रैंडेड ब्रेक के लिए होता है, ठीक है ना, सिंगल स्ट्रैंडेड ब्रेक के लिए होगा। फिर उसके बाद देखेंगे रिकॉम्बिनेशंस रिपेयर जो रहता है, ठीक है ना, रिकॉम्बिनेशंस रिपेयर जो रहता है ये आपका डबल स्ट्रैंडेड है ना, recombination double stranded plus single stranded भी होता है एंड एन एच ई जी के भी, ठीक है। अच्छा, तो अब हम देखेंगे, देखिए क्वेश्चन जो दे रखा है आपके दिमाग में ना ये आ, थोड़ा ये जो शॉर्ट फॉर्म में याद होना चाहिए, है ना। अच्छा, क्वेश्चन जो दे रखा है क्या था, एरर फ्री रिपेयर, ठीक है ना, कहाँ पे एरर बिल्कुल भी नहीं रहेगा of double stranded break in a DNA occur. तो डबल स्ट्रैंडेड दे रखा है, यहाँ पे मैंने आपको बताया कि डबल स्ट्रैंडेड जो है रिकॉम्बिनेशंस यहाँ पे देखने को मिलेगा and non homologous end joining में देखने को मिलेगा। जो रिकॉम्बिनेशंस रिपेयर होता है, यानी कि इसको हम होमोलोगस रिकॉम्बिनेशंस भी कहते हैं क्योंकि होमोलोगस क्रोमोसोम में ही वो देखने को मिलेगा। देखिए वो डबल स्टैंडर्ड के लिए है, बाकी जो था सिंगल स्टैंडर्ड। क्वेश्चन से आपका आंसर मतलब कि थोड़ा मतलब फिफ्टी परसेंट आप कर लोगे कि आपको रिकॉम्बिनेशन नहीं तो नॉन होमोलोगस एंड जॉइनिंग में होना चाहिए, ठीक है। जब होमोलोगस होगा, ठीक है, होमोलोगस क्या होता है आपको पता होगा, जैसे कि हमारे बॉडी के अंदर इस तरीके से क्या रहता है, ट्वेंटी थ्री पेयर ऑफ क्रोमोजोम रहता है, समझ रहे हो ना। क्रोमो आधा क्रोमोजोम आपके फादर की साइड से आया है, आधा क्रोमोजोम आपकी मदर की साइड से आया है। तो यहाँ पे यदि हम बात करेंगे, ये जो डीएनए आप देख रहे हो, ठीक है, ये उनकी एक कॉपी बना लेगा, तो इस दोनों को हम सिस्टर क्रोमेटिड्स कहते हैं, सिस्टर क्रोमेटिड कहते हैं। ये दोनों क्रोमोजोम जो होते हैं होमोलोगस होते हैं, ठीक है ना। आपस में यहाँ पे जो जीन्स वगैरह रहते हैं वो इक्वल, मतलब कि इक्वल रहता है। क्यों? क्योंकि फादर भी ह्यूमन है, मदर भी ह्यूमन है, ठीक है। जो भी चीज़ें रहेगा, यानी कि जो भी आपकी जो, ठीक है, मिस मिसमैच रहेगा, जो चीज़ें रहेगा स्पेसिफिकली वो क्या होता है ना, इक्वल होता है। तो डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक है ना, होमोलोगस रिकॉम्बिनेशंस में यदि हम देखेंगे डबल स्ट्रैंडेड ब्रेक हुआ है फिर भी वो सही हो जाता है, क्योंकि हमने देखा कि जो है हॉलीडे जंक्शंस बनता है। हॉलीडे जंक्शंस यदि आपने नहीं देखा है तो क्या होता है ना, ये एक डीएनए हो गया है ना, मान लीजिए ये भी एक डीएनए हो गया, ठीक है, ब्रेक हुआ है यहाँ पे, तो इस वाला स्ट्रैंड जो होता है यहाँ पे आ जाता है, ठीक है ना। अच्छा, ये फिर इसके साथ चला जाएगा, इस तरीके से चीज़ें चलता है। तो जो आपकी हॉलीडे जंक्शंस की वजह से जो स्ट्रैंड है एक्सटेंड हो जाता है और उसके साथ लाइन अप कर लेता है, तो इसलिए ये एरर फ्री रहेगा, क्योंकि एक जब टेम्पलेट बना रहेगा ना तो वहाँ पे एरर आने की चांसेस नहीं है। जो अपने आप चलता है तो यहाँ पे एरर होने की चांसेस रहेगा। तो यहाँ पे होमोलोगस रिकॉम्बिनेशन जो है ये आपकी सही आंसर हो जाएगा। Error free repair mechanism non homologous end joining में तो नहीं होगा, क्योंकि वो नॉन होमोलोगस क्रोमोजोम के बीच में हो रहा है। नॉन होमोलोगस क्रोमोजोम हम किसको कहेंगे, मान लीजिए ये क्रोमोजोम नंबर वन है, ये टू है, थ्री फोर फाइव है। क्रोमोजोम नंबर वन एंड फाइव ये आपस में नॉन होमोलोगस होते हैं। तो यहाँ पे जो जीन है यहाँ पे अलग अलग जीन रहता है, लेकिन ये दोनों क्रोमोजोम जो आपस में क्रोमोजोम नंबर वन आपस में होमोलोगस होते हैं, क्रोमोजोम नंबर फाइव आपस में होमोलोगस होते हैं, तो वहाँ पे जो भी रिपेयर होगा एक को दिख कर दूसरा हो रहा है तो गलती होने की चांसेस उतना नहीं है। तो इसलिए हम उसको एरर फ्री, मतलब कि कोई एरर नहीं है। क्लियर हुआ? तो आंसर यहाँ पे ऑप्शन सी हो जाएगा। तो बेस एक्सीजन रिपेयर तो नहीं होगा एंड मिसमैच रिपेयर भी नहीं होगा, क्योंकि वो कौन सी के लिए है ना, सिंगल स्ट्रैंडेड ब्रेक के लिए है। क्वेश्चंस में यहाँ पे डबल स्ट्रैंडेड दे रखा है, ठीक है। तो ये ये यदि आपको ये चीज़ पता है, ये चीज़ यदि आपको पता है कौन सिंगल स्ट्रैंडेड के लिए होता है, कौन डबल स्ट्रैंडेड के लिए, कौन सिर्फ सिंगल स्ट्रैंडेड के लिए होता है, क्या डबल प्लस सिंगल स्ट्रैंडेड के लिए होता है, तो आप आंसर तक चले जाओगे, ठीक है। फिर देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है आ, आपकी यहाँ पे सिंगल स्ट्रैंडेड, अच्छा, in eukaryotic mismatch repair mechanism is initiated by, ठीक है। अच्छा, मिसमैच रिपेयर कौन सी चीज़ों में आ रहा है, डायरेक्ट या इनडायरेक्ट? इनडायरेक्ट में आ रहा है, ठीक है, इनडायरेक्ट में मिसमैच आ रहा है, यहीं पे हमने देखा था। तो इनडायरेक्ट मिसमैच रिपेयर सबसे पहला स्टेप्स क्या होता है ना, फास्ट उसको उनको रिकॉग्नाइज करना है कि कौन सी ओल्ड है कौन सी न्यू है, उसके बाद ब्रेक करना है, उसके बाद उनमें जो, जो बेसिस गलती से ऐड हुआ था मिसमैच है ना, तो मिसमैच का मतलब ही तो कुछ ऐसे ही है ना, मतलब है कि हम मान लीजिए ये पेरेंट स्ट्रैंड था, ठीक है, अच्छा यहाँ पे कर लेंगे, ये पेरेंट स्ट्रैंड था 5 प्राइम से 3 प्राइम, यहाँ से उसको देखकर एक नया स्ट्रैंड बना, मान लीजिए यहाँ पर एक ग्वानिन था तो यहाँ पे साइटोसिन जुड़ना चाहिए था, लेकिन साइटोसिन ना जुड़ के यहाँ पे थायमिन ऐड हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे थोड़ा सा हाइड्रोजन बॉन्ड अच्छे से नहीं बनेगा, नहीं बनेगा तो क्या होगा, तो जो साइज़ है थोड़ा अलग रहेगा। सबसे पहले कि म्यूट एस करके एक आता है, ठीक है ना, जो कि रिकॉग्नाइज करेगा कौन सी ओल्ड है कौन सी नया स्ट्रैंड है, उसके बाद वो देखेगा और यहीं पे म्यूट एस म्यूट एच आता है, ठीक है, तो जो कि कुछ प्रोटीन है उसको हेल्प करते हैं रिमूव करने के लिए। तो सबसे पहला स्टेप्स, यदि आपको ये बेसिक्स पता है तो भी आप आंसर दे सकते हो, कुछ चीज़ों की ज़रूरत नहीं है। यानी mismatch repair mechanism is initiated by double stranded break, strand specific नहीं, acylated DNA strand, methylated DNA strand. तो ओल्ड एंड न्यू स्ट्रैंड के बीच में वही होता है, जो ओल्ड स्ट्रैंड होते हैं उसमें मिथाइलेटेड रहता है, तो इसलिए वो पहचान लेता है कि कौन सी ओल्ड है कौन सी न्यू है, क्योंकि न्यू स्ट्रैंड में प्रॉब्लम होगा, ओल्ड स्ट्रैंड में प्रॉब्लम क्यों होगा, ठीक है ना, न्यू स्ट्रैंड तो हाल ही में बन रहा है इसलिए। तो पेरेंट डीएनए हैज मिथाइलेटेड, मतलब कि एटीजीसी, तो जो कि मिथाइल ग्रुप प्रेजेंट रहता है, मतलब कि ओल्ड स्ट्रैंड में होता है। फिर उसके बाद देखेंगे question number 18, the molecular basis of M N blood group system in human. तो ये ह्यूमन में जो M N blood group system होता है, जैसे आपको पता होगा आ, कि आ, हमारा A B O blood group system ऐसा होता है, M N blood group system होता है, डिफरेंट डिफरेंट तरीके के होता है, लेकिन मतलब कि 29-30 के आसपास कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस में हम ब्लड ग्रुप को क्लासीफाई कर पाएँगे। लेकिन उससे सबसे एक्सेप्टेबल होता है A B O blood group system, R H, R H factor जो कि पॉजिटिव नेगेटिव कहलाता है। उसके साथ साथ एम एन ब्लड ग्रुप थोड़े बहुत इम्पैक्ट होता है, तो वो स्पेसिफिकली क्रोमोसोम नंबर 4 के अंदर दो जीन होता है जो कि glycoprotein A and glycoprotein B बनाता है, उसके अकॉर्डिंग एम एन ब्लड ग्रुप हुआ है। तो system is difference is the amino acid sequences, difference in the carbohydrate sequence in the glycophorin, तो ये ग्लाइकोफोरिन में हो रहा है, तो difference in the carbohydrate sequence, difference the folding pattern of glycophorin, तो ये ग्लाइकोफोरिन की फोल्डिंग पैटर्न भी हो सकता है, उसके ऊपर भी डिपेंड करेगा, ठीक है। अच्छा, फिर हम बात करेंगे, ये हो गया आपका नेक्स्ट क्वेश्चंस के बारे में हम देखेंगे, बेस्ड ऑन द अबाउंडेंस, ठीक है ना, यहाँ पे दे रखा है, ये क्वेश्चन है अबाउंडेंस के according, based on the abundance of species in different community provide below indicate which of the following statement is true. आप यहाँ पे देख सकते हो, जब भी आप कोई डाइवर्सिटी को स्टडी करोगे आपकी हमेशा ये मकसद होना चाहिए क्या ना स्पेसीज की रिचनेस, ठीक है ना, हम जब स्टडी करते हैं रिचनेस एंड एक रहता है अबाउंडेंस, अबाउंडेंस और एक होता है इवननेस। इवननेस का मतलब है कि हर एक स्पेसीज की जो नंबर है मोर और लेस सिमिलर रहना चाहिए। आप यहाँ पे देख सकते हो, देखिए क्वेश्चन, इसको देखिए कहाँ, हाँ, जो स्पेसीज बी एंड डी को देखिए, यहाँ पे 10, यहाँ पे 50, 35 है, तो यहाँ पे एक हार्मोनी मेंटेन नहीं हो रहा है। लेकिन स्पेसीज ए वाला इसको, इस कलम को देखिए 70, 50, 30, 35, मतलब 30, 35, 70, 50, यहाँ पे लगभग लगभग ऐसा नहीं कि देखिए 5 एंड 50 के बीच में बहुत सारे डिफरेंसेस हो गया, हो गया ना, तो वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। ऐसा हो सकता है कि कोई इस पर्टिकुलर एरिया में स्पेसीज, यहाँ पे देखिए जो कम्युनिटी 4 में ये स्पेसीज जो है ना, अच्छा इसी हम ऐसे बात करेंगे, स्पेसीज रखा है, 4 स्पेसीज इस कम्युनिटी 1 में मिल रहा है, कम्युनिटी 2, 3, 4 में, ठीक है। अच्छा कम्युनिटी 1 को आप देखिए, है ना, कम्युनिटी 1 में 70, 10, 10, 10, 2 में 50, 50, 50, तो कम्युनिटी 2, अच्छा ऐसे रीड कीजिए, कम्युनिटी 2 को फोकस कीजिए, सारे में स्पेसीज 1 ए भी 50 है, बी भी 50 है, सी भी 50 है, डी भी 50 है। 3 में भी आप देख सकते हो सारे 30, 30, 30 है। 4 में देखिए 35 है, एक में 35 है और बाकी सारे 5 5 है, मतलब कि, और कम्युनिटी 1 को भी देखिए, मन, मतलब है कि एक 70 और बाकी तीनों जो है थ-, 10 10 है, कितना गैप आ रहा है। तो कम्युनिटी 1 एंड 4 जो है वो इवनली डिस्ट्रीब्यूटेड नहीं है। लेकिन 2 एंड 3 को देखिए 50 50, मतलब कि इवनली सारे स्पेसीज की नंबर इक्वल है, डिफरेंसेस। अच्छा community, community 1 has highest diversity, नहीं डाइवर्सिटी हम कैसे कैलकुलेट करेंगे, कितने, मान लीजिए कम्युनिटी 1 में 10 टाइप्स, मतलब 10 वेराइटी ऑफ स्पेसीज है, कम्युनिटी 2 में 3 वेराइटी, कम्युनिटी यहाँ पे तो आप देख रहे हो सब में 4 वेराइटी की स्पेसीज है। यदि मान लीजिए 0 0 दे रखेंगे तो ऑप्शन 1 तो गलत हो गया, क्यों, क्योंकि ये हाईएस्ट डाइवर्सिटी नहीं है, ठीक है। नंबर हो सकता है कि 70, 80, 90, 100 हो गया, ये 50, 50, हाँ, 200 हो गया, इसको मिलाएंगे तो ये 200 है, ये 120 है, हैं, ये 100 है, और ये मिलाएंगे तो, उम, कितना हो जाएगा, 50 हो जाएगा, समझ रहे हो ना। अच्छा तो ये कैसे होगा, अच्छा all 4 community of the same diversity, same तो डाइवर्सिटी, सेम डाइवर्सिटी दे रखा है। अच्छा फिर हम देखेंगे diversity of community 2, community 2 की डाइवर्सिटी, इसको देखिए, डाइवर्सिटी ग्रेटर रहता है कम्युनिटी 3 से, अच्छा 250 है 3, अच्छा फिर कम्युनिटी 1 से, फिर कम्युनिटी 4 से। Diversity of community 2 is greater than community 2 की डाइवर्सिटी ज़्यादा रहता है as compare to 3 and then, अच्छा इक्वल होता है, ठीक है ना। अच्छा देखिए यहाँ पे।
कम्युनिटी टू एंड थ्री की इक्वल डाइवर्सिटी होता है। यहाँ पे फिफ्टी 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 है, सबकी फिफ्टी है। और थ्री को देखिए थर्टी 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 है तो सबकी थर्टी है, समझ रहे हो ना। तो इसलिए टू एंड थ्री जो होते हैं इक्वल होते हैं डाइवर्सिटी में मामले में, वो इक्वल है। कितने नंबर ज़्यादा है उससे कोई लेना देना नहीं है, कितने वेराइटी है और इवननेस कैसे होता है इसमें हम देखते हैं। तो इसलिए ऑप्शन फोर्थ जो है आंसर हो जाएगा। टू एंड थ्री दोनों इक्वल होते हैं, तो उसके बाद वन आएगा, उसके बाद फोर आएगा, क्योंकि वन सेवन टेन टेन है इसलिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट जो है 1972 में उसको मतलब कि एक्ट लागू हुआ था। तो वहाँ पे protect endanger species of wild animal and plants. हाँ, यस, एंडेंजर स्पेसीज को वो प्रोटेक्ट करता है उनकी प्रोटेक्शन एक्ट के अकॉर्डिंग, लेकिन ऐसा तो नहीं है कि सिर्फ और सिर्फ एंडेंजर स्पेसीज को वो प्रोटेक्ट करेगा। ये हो सकता है कि एंडेंजर स्पेसीज, वल्नरेबल स्पेसीज, सारे स्पेसीज को वो रेड डाटा बुक के अकॉर्डिंग इस तरीके से करता है। प्रिवेंट ट्रेड, हाँ ट्रेड को प्रिवेंट करेगा। अलाउ, अलाउ पोचिंग, पोचिंग का मतलब है कि किल करना है ना, हंटिंग करना, ये तो अलाउ नहीं करता है, इसी तो नहीं होगा, ऑल ऑफ this above तो नहीं हो पाएगा, इसी नहीं है, तो ओनली ये दे रखा है कि ये नहीं होगा, तो ऑप्शन बी के साथ हम चल सकते हैं, ठीक है। अच्छा, फिर आरा, आरिविदा, आरिवादा रेफर्स टू, आरिवादा एक टर्म है, है ना, एक टर्म होता है जब भी जो ऑलिव टर्टल होते हैं, याद रखिए ऑलिव रेड लेडेड टर्टल जो होते हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपको उड़ीसा के अंदर दिखने को मिलेगा, और एरिया होता है गहिरमथा, गहिरमथा, ठीक है। तो इसलिए उनके बारे में थोड़ा आप जान लीजिए, उनकी बायोलॉजिकल नेम जानिए, है ना, वो कैसे मतलब कि उड़ीसा की जो एनवायरनमेंट है गहिरमथा में, वहीं पे वो आके हर साल वहीं पे एग लेइंग करते हैं, ठीक है। तो उनकी जो ब्रीडिंग सीजन्स में जो माइग्रेट करके आते हैं उसको आरिबिदा कहा जाता है, ठीक है। तो ये एक सिंपल टर्म है, उसमें समझने वाली कोई बात नहीं है, और ये उड़ीसा में है इसलिए पूछा गया, और गहिरमथा आप याद रखिए, ठीक है। अच्छा, ऑलिव, ऑलिव टर्टल या ऑलिव रिडली टर्टल इस, है ना, उसके नाम और बायोलॉजिकल नाम भी याद रखिए, आप गूगल कर लीजिए, मुझे याद नहीं है उनके बायोलॉजिकल नाम। अच्छा, टू म्यूटेंट एनिमल, अच्छा विथ वाइट आई, ये रखा है कि दो म्यूटेंट एनिमल्स है, दोनों की वाइट आई है, उसको हमने क्रॉस किया, क्रॉस करने के बाद जो एफ एन जो प्रोजेनी मिला वो रेड कलर की है, है ना। एफ वन वाज ए सेल्फिंग, फिर हमने रेड रेड को सेल्फिंग किया, हमने प्रोड्यूस जो प्रोजेनी हुआ वो होता है नाइन इस टू सेवन, ठीक है। अच्छा, यहाँ पे आप देख सकते हो नाइन इस टू सेवन, मैंने आपको एपिस्टासिस बताई थी, अपने जेनेटिक्स वाले चैप्टर में जाके एपिस्टासिस जरूर चेक कर लीजिए, ठीक है।
एपिस्टासिस हमने बात किए थे, one gene suppresses the expression of another gene, हम उसको एपिस्टासिस कहते हैं। और ये एक नॉन एलिलिक इंट्रैक्शंस है, मतलब है कि एक जेनिक इंट्रैक्शंस होता है जिसमें हमने डिफरेंट डिफरेंट तरीके के रेशियो देखा था, है ना, अलग अलग रेशियो, जैसे फिफ्टीन इज टू वन हो गया, nine is to three is to four हो गया, मतलब अलग अलग रेशियो होता है। तो मैंने आपको उस टाइम पे भी बताई थी कि आ, इस तरीके से मान लीजिए ये क्रोमोजोम है, ये ए जीन है, ये उनकी एलीली है। फिर हम बात करेंगे ये बी जीन है और ये उनकी एलीली है। जब ए जीन, समझ रहे हो ना, कैपिटल ए कैपिटल ए रहने से डोमिनेटेड रहेगा, या तो कैपिटल ए स्मॉल ए या स्मॉल ए स्मॉल ए रहने में रिसेसिव होता है, उसको हम एलिलिक इंटरेक्शंस कहते हैं, ठीक है ना। एलिलिक इंटरेक्शंस जैसे डोमिनेंट हो गया, जैसे कैपिटल टी स्मॉल टी रहने से प्लांट जो है टॉल हो रहा था, ठीक है ना, इसको हम क्या बोल रहे थे, डोमिनेंट, है ना, डोमिनेंट होता है। जैसे रेड एंड वाइट मिलने के बाद पिंक मिल रहा था, वो था क्या आपका इनकम्प्लीट डोमिनेंस, है ना, इनकम्प्लीट डोमिनेंस। और एक था जैसे को डोमिनेंस था, को डोमिनेंस क्या था ना, जैसे काव और डॉग वगैरह आपने देखे होंगे, उनके स्किन कलर काव वगैरह होते हैं ना, ब्लैक वाइट पैचेस पैचेस होता है, को डोमिनेंस दोनों के दोनों एक्सप्रेस हो रहे थे, वो सारे था एलिलिक इंटरेक्शंस। लेकिन जेनिक इंटरेक्शन हम एपिस्टासिस में देख रहे हैं कि जब एक जीन, वन जीन, ये जीन जो है आइदर इस जीन को या तो नहीं इस जीन को एक्टिविटी को यदि सप्रेस कर रहा है तो हम उसको एपिस्टासिस कहते हैं। When one gene, one gene suppress the expression of another gene, दूसरे जीन की एक्सप्रेशन को सप्रेस कर रहा है, जीन इज कॉल्ड एपिस्टासिस। और एपिस्टासिस जो होता है एक नॉन एलिलिक इंटरेक्शंस होता है, that means it is a genic interaction, gene gene के बीच में हो रहा है, ना कि एलीली एलीली के बीच में, ठीक है। तो देखिए, तो वहाँ पे ये रेशियो आता है, ये सारे रेशियो आप देखिए, डोमिनेंट, डोमिनेंट है ना, dominant complementary supplementary gene interactions, ठीक है ना, डुप्लीकेट डोमिनेंट, ये सारे जो रेशियो मैंने बताई थी आप उसको जरूर एक बार चेक कर लीजिए, ठीक है। तो देखिए mutation is the parents are allelic, allelic तो नहीं होगा, है ना, ऑप्शन ए तो नहीं होगा। Mutation in the parents of non allelic, yes ये नॉन एलिलिक होता है। Mutation in the parents are linked, जब लिंक्ड होगा तो जो भी पेरेंट्स की कैरेक्टर, क्योंकि लिंक्ड का मतलब है कि दोनों जीन जो है एकदम करीब प्रेजेंट है, एक ही लोकेस में प्रेजेंट है, जब भी जाएंगे साथ चले जाएंगे। लेकिन यहाँ पे दो दे रखा है ना, व्हाइट कलर पेरेंट से रेड बन रहा है, तो कलर का जो अलग हो रहा है तो वो तो लिंक्ड नहीं होगा।
तो ये क्या है, ये एक नॉन एलीलिक इंटरेक्शंस है। I hope आपको चीज़ें क्लियर होगा कि किस प्रकार से चीज़ें चल रहा है, ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से क्लासेस के लिए आप जुड़े रहिए ED-STAT के साथ। और, और एक इन्फॉर्मेशन है, यदि आप प्रिपरेशन करना चाहते हो CPET 2024 के लिए तो आप जुड़ सकते हो, ठीक है। तो यहाँ पे 1 ईयर कोर्स भी लॉन्च होता है, ठीक है, और साथ ही साथ अभी क्रैश कोर्स तो चल रहा है, आप जुड़ सकते हो, ठीक है। सो दिए गए नंबर जैसे देख सकते हो seven eight nine four double two six eight zero two, इस नंबर पे आप कांटेक्ट कीजिए ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए, ठीक है। अच्छा, thank you.